जय श्री कृष्णा, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बढ़िया सी और परफेक्ट सांभर की रेसिपी। बीच बीच में मैं छोटी छोटी बातें भी बताती जाऊँगी सांभर को और भी स्वादिष्ट और रेस्टोरेंट जैसा बनाने के लिए। एक और बात दोस्तों, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना अगर आपको इस वीडियो में कोई भी कमी लगी हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सांभर बनाने के लिए एक कप या फिर डेढ़ सौ ग्राम Toor dal ली है। कुछ लोग इसे अरहर की दाल भी कहते हैं। इसे मैंने पानी में आधा घंटा पहले भिगा दिया था। आधे घंटे बाद इसे अच्छे से धोकर प्रेशर कुकर में डाल देंगे और इसमें डाल रही हूँ लगभग डेढ़ से दो कप पानी। फिर इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच हल्दी का और फिर कुकर बंद करके इसे बॉयल होने रखेंगे। तीन सीटियाँ आने देंगे, दाल अच्छे से बॉयल हो जाए। इतनी देर में सांभर का मसाला तैयार करते हैं। इसके लिए पैन या कढ़ाई में दो टेबलस्पून तेल गरम करेंगे। जैसे ही तेल गरम हो जाए इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच मस्टर्ड सीड्स। जैसे ही वो अच्छे से क्रैकल हो जाए इसमें डाल देंगे मेथी दाना और एक चौथाई चम्मच हींग। हींग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, इसे बिल्कुल भी स्किप ना करें। और साथ में तीन से चार सूखी लाल मिर्च। बीस तीस सेकंड्स के लिए इसे पकाएंगे। फिर इसमें डालूंगी लंबे कटे प्याज। यहाँ पर मैंने एक बड़ा प्याज लिया था। इसे दो तीन मिनट ही पकाएंगे जितने में ये गुलाबी और सॉफ्ट हो जाए। तीन चार मिनट भूनने के बाद इसमें डाल देंगे दो बारीक कटा हुआ टमाटर, साथ में एक छोटी चम्मच बारीक कटी हरी मिर्च। टमाटर से सांभर को बहुत ही अच्छा कलर और खट्टा फ्लेवर मिलेगा। अब इसमें डालूंगी सारी सब्जियां जो मैं आज इस्तेमाल करूंगी। एक गाजर छोटे छोटे टुकड़ों में, एक आलू, दस से बारह टुकड़े बैंगन के और दस से बारह टुकड़े ही पेठे के। इसमें ड्रम स्टिक्स मेरे पास नहीं थी, वो भी ऐड कर सकते हैं। मैं इसी स्टेज पर सारी सब्जियों को डालती हूँ क्योंकि इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। कुछ लोग सब्जियों को कुकर में बॉयल कर लेते हैं दाल के साथ, पर मुझे ऐसा लगता है वैसा करने से सब्जियां ओवर कुक हो जाती हैं। अब इसमें ऐड करेंगे नमक, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और सांभर मसाला दो बड़े चम्मच। अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे सारी सब्जियां मसालों में लटपट हो जाएं। अब हम अपनी दाल चेक करते हैं। देखिए दाल भी अच्छे से गल चुकी है। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो हमने ध्यान रखना है कि आपको इसमें हैंड ब्लेंडर बिल्कुल नहीं लगाना, बस इसको लकड़ी के मैशर से हल्का सा मैश करना है। अगर आप इसे ब्लेंडर चला देंगे तो वह रेस्टोरेंट जैसा टेक्सचर बिल्कुल नहीं आएगा। अब हम अपनी दाल को मसाले में डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डाल के इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर देंगे। अब मैं इसमें तीन से चार बड़े चम्मच इमली का पानी डालूंगी और साथ में थोड़ा सा गुड़ डाल दूंगी जिससे इसका टेस्ट खट्टा मीठा आ जाएगा। अब इसे ढककर पका लेंगे। बीच में एक बार चेक कर लेंगे जितने में सारी सब्जियां अच्छे से पक जाएं, बट ओवर कुक नहीं होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। अब हम अपना मैजिक मसाला तैयार करेंगे। इसके लिए तेल को गर्म करके इसमें मस्टर्ड सीड्स, कड़ी लीव्स और थोड़ा सा सांभर मसाला ऐड कर देंगे। इससे फ्लेवर बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा हमारे सांभर का। बस तुरंत ही इसे सांभर में डाल देंगे और थोड़ी देर और पकाएंगे और हमारा सांभर बनकर रेडी है। इसे गर्मा-गर्म इंजॉय करें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करें। Thank you very much.